PGDCA और DCA दोनों के ही सेकेंड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है Corel Draw, multimedia with Corel Draw. ठीक है, तो इसी के अंतर्गत हमारी एक सीरीज चलती आ रही थी, हम प्रतिदिन 12 बजे से क्लास लेते आ रहे थे, जिसमें आज हमारा टॉपिक है व्यू मेन्यू। तो आज की इस पूरी क्लास में हम समझेंगे व्यू मेन्यू के एक एक ऑप्शन को, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिकल भी आपसे ये चीज़ें बननी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में भी इससे रिलेटेड पूछा जा सकता है कि आप व्यू मेन्यू से संबंधित गाइडलाइन ऑप्शन को शॉर्ट नोट्स के रूप में लिखिए, पेज शॉर्टर व्यू का उपयोग लिखिए, पेज का उपयोग लिखिए, ग्रिड क्या होता है और कौन-कौन से व्यूज़ होते हैं हमारे corel Draw में पेजेस के अंदर जो भी हम बनाते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और जब आप corel Draw में कोई ग्राफिक डिजाइनिंग कर रहे होते हैं तब भी आपको व्यू मेन्यू के अंतर्गत दिए गए इन सभी ऑप्शन का उपयोग करना होगा। तो ध्यान से देखिएगा, पूरी क्लास अटेंड कीजिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यदि आप नोट करना चाहते हैं तो कॉपी पेन ले लीजिए, नोट भी करते जाइएगा। तो सबसे मुख्य चीज़ है कि चीज़ों को पूरा पेशेंस के साथ पूरा समझना, तब हम किसी चीज़ को सीख पाते हैं, तब हम किसी चीज़ में मास्टर बन पाते हैं। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप जो है पूरी क्लास को अटेंड करने वाले हैं, आज हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक, और वो है व्यू मेन्यू। व्यू मेन्यू का अगर आप एक डेफिनेशन सोचें कि डेफिनेशन क्या हो सकती है, तो व्यू का मतलब होता है दृश्य। तो जो भी आप corel Draw के अंतर्गत कुछ ऑप्शंस देख रहे हैं या corel Draw के पेज के अंतर्गत आप कोई डिज़ाइन बना रहे हैं, आप उसमें वर्क करते हैं, तो उसके लिए, उसे देखने के लिए, उसे हटाने के लिए, दृश्य करने के लिए और उसे अदृश्य करने के लिए व्यू मेन्यू के दिए गए ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। जिसमें से कि पहले कुछ चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसको समझने के लिए हम फाइल में जाते हैं, न्यू फ्रॉम टेम्पलेट में जाते हैं और यहाँ से हम एक टेम्पलेट के द्वारा एक डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लेते हैं। आप चाहें तो आप खुद की भी कोई भी डिज़ाइन जो है बना सकते हैं। इसको हमने डबल क्लिक करके इस प्रकार से सिलेक्ट कर लिया। ठीक है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ये हमने एक डिज़ाइन सेलेक्ट कर ली टेम्पलेट के द्वारा। आप चाहें तो डिज़ाइन बना भी सकते हैं। अब corel Draw में यदि आप कोई डिज़ाइन बना रहे हैं जिसमें कि डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं, जिसमें कि कुछ टेक्स्ट रखा हुआ है, इस प्रकार से अलग-अलग डिज़ाइन बनी हुई है, अब इस डिज़ाइन को यदि आप व्यू मेन्यू के अंतर्गत वायर फ्रेम ऑप्शन में देखेंगे तो जो भी टेक्स्ट है, ऑब्जेक्ट है, उसकी केवल आउटलाइन सी आपको दिखाई देगी, वो एक वायर फ्रेम के व्यू के रूप में दिखलाई देगा। अब इसका उपयोग कहाँ पर होता है? क्योंकि Corel Draw एक बहुत एडवांस लेवल के ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, तो कई बार कुछ भी डिज़ाइन इसमें जब बनाई जा रही होती हैं तो उस डिज़ाइन में कलर वगैरह को हटा करके केवल उसको आउटलाइन के रूप में, केवल उसको वायर फ्रेम के रूप में देखना होता है। तो उसके लिए व्यू मेन्यू के इस वायर फ्रेम ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। इसके बाद है अगला ऑप्शन नॉर्मल। नॉर्मल में क्या होगा कि जैसे जैसा आपका जो है ये आपका डॉक्यूमेंट है उस प्रकार से ये दिखलाई देगा। किस ऑप्शन के द्वारा? नॉर्मल ऑप्शन के द्वारा। इसी प्रकार से अगला हम चलते इनहेंस्ड। आप देखेंगे इसकी क्वालिटी थोड़ा सा और चेंज हो गई, ये इनहेंस्ड क्वालिटी है, मतलब कि यदि आप Corel Draw में अपने इस भी जो भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग है उसको जब आप अच्छी क्वालिटी में एक्सपोर्ट करोगे, इनहेंस्ड मोड में एक्सपोर्ट करोगे, तो वो किस तरीके का दिखलाई देगा आपको प्रिंट में, उसे आप इनहेंस्ड मोड में जा करके देख सकते हैं। पिक्सल में आप देखिए, जैसे कि जब हम फोटोशॉप में वर्क कर रहे होते हैं, रास्टर ग्राफिक्स एडिटिंग वाले प्रोग्राम में वर्क कर रहे होते हैं, बिट मैप इमेज के रूप में हमारी इमेजेस छोटे-छोटे पिक्सल से मिलकर के बनती हैं। तो किस प्रकार से यदि हम इसी ग्राफिक को जिसमें हम काम कर रहे हैं उसको यदि हमको पिक्सल के फॉर्मेट में ही देखना है तो उसे हम जाकर के व्यू मेन्यू के पिक्सल ऑप्शन से देख सकते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट ऑप्शन समझते हैं, फुल स्क्रीन व्यू। इसकी शॉर्टकट की एफ नाइन। इसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है? इसका इस्तेमाल होता है जब आप अपने डिज़ाइन को बनाने के बाद आपसे कस्टमर या क्लाइंट आपका बोलता है ठीक है आपने कंप्लीट कर ली डिज़ाइन, तो आप उस डिज़ाइन को प्रेजेंटेशन देने के लिए उसे फुल स्क्रीन में उसे दिखला सकते हैं, ताकि उसे चारों तरफ के इतने सारे ऑप्शन ना दिखलाई दे, उसका ध्यान केवल किस में फोकस हो, उसका ध्यान केवल आपकी डिज़ाइनिंग में फोकस हो। तो उसके लिए इस डिज़ाइन को फुल स्क्रीन में करके देखा जा सकता है। इसके बाद दिया गया है प्रीव्यू सिलेक्टेड। प्रीव्यू सिलेक्टेड में क्या होता है कि यहाँ से पिक टूल लीजिए और यदि आपने यहाँ पर जो भी चीज़ें सिलेक्ट की हुई हैं केवल ये उसको ही क्या करके दिखलाएगा, सिलेक्ट करके दिखाएगा। अभी तो यहाँ पर हमारी बॉर्डर सिलेक्ट थी इसलिए ये केवल बॉर्डर को ही दिखलाई दे रहा है। अब यहाँ पर मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ चीज़ें बना लेते हैं, हमने ये बना लिया, इसका कलर वगैरह दे दिया हमने, इसको हम सेलेक्ट करेंगे और करेंगे प्रीव्यू सेलेक्टेड। तो देखिए केवल ये रेक्टेंगल सेलेक्ट था तो इस, इस प्रकार से केवल इसे हम देख पा रहे हैं। तो जो भी ऑब्जेक्ट, चाहे वो टेक्स्ट हो, चाहे वो कोई इमेज हो, चाहे वो कोई रेक्टेंगल हो, ठीक है, चाहे कोई सर्किल हो, जिसे आप सिलेक्ट करके रखेंगे प्रीव्यू सिलेक्टेड से केवल वही दिखलाई देगा। अब हमारे पास यहाँ पर केवल एक ही पेज है, हम यहाँ पर एक पेज और ऐड कर लेते हैं और इस पेज में हम जो है और किसी प्रकार की डिज़ाइन को ओपन कर लेते हैं। तो हम यहाँ से जा कर के फाइल में जा कर के, या चलिए अभी हम यहाँ पर कुछ कुछ बना लेते हैं आपको समझाने के लिए। हमने इसमें क्लिक कर दिया और फिर से हमने पिक टूल लिया, फिर से हमने प्लस में क्लिक करके तीसरे पेज में आ गए। यहाँ पर अब हम सर्किल रख लेते हैं, ये देखिए। तो यदि आप अब ये चाहते हैं कि जो भी पेजेस हैं उनमें क्या-क्या बना हुआ है उसका आप शॉर्टर व्यू देखना चाहते हैं तो वो आप देख सकते हैं पेज शॉर्टर व्यू से। तो ये देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं पेज शॉर्टर व्यू, इसे आप इस तरीके से आगे पीछे भी कर सकते हैं। तो अब पेज वन में ये कंटेंट आपका दिखलाई देने लगा है। तो यहाँ से नॉर्मल में जाएंगे और यहाँ से इसको अनचेक्ड कर देंगे तो अब आप फिर से अपने पेज वन में जो था वो आ गए। जैसा कि हमने पेज शॉर्टर व्यू में उसको आगे पीछे कर दिया था, वो वैसा दिखलाई दे रहा है। तो पेज शॉर्टर व्यू में पेज आपके छोटे-छोटे व्यू के रूप में दिखलाई देने लगते हैं और जिसे आप जो है आगे पीछे भी कर सकते हो। जूम इन, जिसकी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस प्लस है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे हमको किसी एक भाग को जूम करके इसकी डिजाइनिंग को बनाना है तो देखिए कितने अच्छे तरीके से हम इस तरीके से जूम इसे कर सकते हैं। इसी प्रकार से जूम आउट करना है तो अब ये जूम आउट हो जाएगा। यही चीज़ प्रॉपर्टी टूल बार में भी आ जाएगी, ठीक है। तो ये जूम इन होता है जिससे हम अपनी ग्राफिक डिज़ाइनिंग करते समय किसी भी भाग को उस डिज़ाइनिंग के जूम करके बड़ा करके देख सकते हैं। इससे कोई ग्राफिक की साइज नहीं बढ़ती है, लेकिन वो केवल हमको जूम होकर के बड़ा होकर के दिखलाई देता है। इसकी शॉर्टकट की है control plus plus. Zoom out, zoom out control plus minus इसकी शॉर्टकट के मतलब कंट्रोल प्लस माइनस का मतलब क्या है, कंट्रोल के साथ माइनस माइनस प्रेस करना है, यहाँ पर कंट्रोल के साथ प्लस प्रेस करना है, ठीक है। जूम आउट से छोटा दिखलाई देगा। जूम टू फिट में क्या होगा, पूरी विंडो में जितना भी ग्राफिक्स है वो जितना भी जितनी भी साइज का आपने बनाया है आप उसे कंप्लीटली अपनी विंडो में, मॉनिटर की विंडो में देख पाएंगे। किस ऑप्शन के द्वारा, जूम टू फिट ऑप्शन के द्वारा, ठीक है। इसके बाद आपको दिया गया ये प्रूफ कलर ऑप्शन। ये प्रूफ कलर ऑप्शन ये ज़्यादातर चीज़ें प्रिंटिंग से रिलेटेड हैं। जब हम यहाँ पर कोई फ्लैक्स डिज़ाइन कर रहे होते हैं या किसी भी प्रकार का प्रिंटिंग मटेरियल हम बना रहे होते हैं और हमको ये देखना होता है कि जब ये प्रिंट निकल जाएगा तो किस प्रकार का ये दिखलाई देगा, तो उसके लिए हम यहाँ से इस प्रूफ कलर पर चेक करके देख सकते हैं। अभी देखिए थोड़ा सा इसमें देखिए चटक सा कलर दिखलाई देने लगा और इसमें ये प्रूफ कलर में कुछ इस प्रकार का दिखलाई देने लगा। तो व्यू में सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि किस सिचुएशन में हमारा डॉक्यूमेंट और उसके अंतर्गत जो भी ऑब्जेक्ट है वो कैसे दिखलाई देंगे।
इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन दिखलाई देता है आपका पेज। ये दो ऑप्शन हाइड हैं जो कि आगे के मेन्यू में जब हम इस्तेमाल करेंगे उस समय ये ऑप्शन आपके एक्टिवेट हो जाएंगे, जो कि हैं सिमुलेट ओवरप्रिंट और रास्टराइज कॉम्प्लेक्स इफेक्ट। जब हम इफेक्ट मेन्यू के अंतर्गत ऑप्शन पढ़ेंगे तब जब हम उसका इस्तेमाल कर रहे होंगे तब आपको ये व्यू मेन्यू के अंतर्गत ये दोनों ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएंगे, मतलब अनहाइड हो जाएंगे। तो जब हम इफेक्ट मेन्यू में आएंगे तब इनके बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद दिया गया है पेज। अब जो भी आप डिजाइनिंग कर रहे होते हैं तो ये जो पेज है, ठीक, अभी अगर आप इसमें चलते हैं तो आप देख सकते हो इसमें यदि आप किसी प्रकार का वर्क कर रहे हो, आप बना रहे हो, ठीक है, इसमें जो भी डिजाइनिंग है ये आपका पेज है। इस पर जो ये लाइन दिखलाई दे रही है ये पेज की बॉर्डर कहलाती है, जो कि बाय डिफॉल्ट चेक्ड है तो दिखलाई दे रही है। अगर इसको हम अनचेक्ड कर देंगे तो बॉर्डर हट गई, और यदि हम इसको चेक्ड कर देंगे तो ये बॉर्डर आ जाएगी। उसके बाद ऑप्शन दिया गया ब्लीड। ब्लीड में क्या होता है, इस तरीके से ये ब्लीड ऑप्शन आपको यहाँ पर डैश डैश के रूप में दिखलाई दे जाता है। इसे समझ लीजिए ये क्या होता है, जब भी प्रिंटिंग निकाली जाती है तो कोई भी आप फ्लेक्स बना रहे हैं तो वो फ्लेक्स बनाने के बाद आपको इतना स्पेस के बाद काट करके प्रिंट निकाल करके देंगे, मतलब जो आपका फ्लैक्स होगा वो इतना इतना अंदर से आपको आपका कंटेंट दिखलाई देगा और इतना वो आपको वाइट में देंगे ताकि आप उसे फ्रेम करते समय चिपका सकें। तो आपके मेन कंटेंट की और जहां से कटिंग होती है, जहां से कटिंग होती है उसकी दूरी और उसकी बाउंड्री को ब्लीड लाइन बोलते हैं। तो यदि आप देखना चाहते हैं अपने corel Draw में कि इसमें ब्लीड लाइन कहाँ पर दी गई है तो उसे आप देख सकते हैं व्यू मेन्यू में कहाँ से जाकर के, इस ब्लीड ऑप्शन से जाकर के आप देख सकते हैं। तो ब्लीड ऑप्शन मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे, ये वो जगह है जो जगह प्रिंटिंग के दौरान छोड़ दी जाती है ताकि फ्लैक्स को फ्रेम में मोड़ा जा सके या कटिंग करते समय चाहे कोई भी चीज़ हम पेपर में प्रिंट निकाल रहे हैं या कोई भी डिजाइनिंग बना रहे हैं तो यहाँ से कटिंग की जाती है ताकि जो मेन कंटेंट है उसमें किसी भी प्रकार से कटिंग इफेक्ट ना पड़े। उसके लिए हम यहाँ से ब्लीड ऑप्शन को चेक करके देख सकते हैं। प्रिंटेबल एरिया, प्रिंटेबल एरिया तो बाय डिफॉल्ट हमको दिखलाई दे रहा है कि अंदर वाला जो भाग है वो प्रिंटेबल एरिया ही कहलाता है, तो ये चेक होने के कारण हम इसे देख पा रहे हैं। अगला ऑप्शन दिया गया है ग्रिड। डॉक्यूमेंट ग्रिड में हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमको पूरे डॉक्यूमेंट में इस तरीके से ग्रिड लाइन दिखलाई देंगी। इसका क्या उपयोग होता है? इसका उपयोग होता है कि आप ग्रिड लाइन के द्वारा इसे कहीं भी अपनी डिजाइन को सेट करते समय, ये देखिए प्रॉपर उस बॉक्स में रख के और आप अपने टेक्स्ट को, ऑब्जेक्ट को बढ़िया तरीके से बना सकते हो। जैसे आप ग्राफ पेपर का उपयोग करते हो वैसे ही यहाँ पर आप ग्रिड ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद दिया गया है आपका व्यू मेन्यू में ग्रिड के बाद ये देखिए पिक्सल ग्रिड, इसे हम अनचेक कर देंगे और अभी हम फिर से वापस आ गए। इसके बाद हम जाते हैं और ग्रिड में और base line grid, base line grid में क्या होता है आपको देखिए, ये केवल कब दिखलाई देगा इसमें, यहाँ पर केवल एक सिंपल आपको बेस लाइन दिखाई देगी जिससे आप किसी ऑब्जेक्ट को सेट करके रख सकते हैं। तो उसमें आपको पूरी रेक्टेंगल ग्रिड दिखलाई दे रही थी, वो भी किसी ऑब्जेक्ट को सही तरीके से प्रॉपर रखने के लिए था। और यहाँ पर जो ये बेस लाइन ग्रिड दिखलाई दे रही है, ये भी किसी ऑब्जेक्ट को प्रॉपर सेट करने के लिए ही बनाया गया है। तो इस तरीके से बेस लाइन ग्रिड को भी आप इस्तेमाल करके और इसका उपयोग किसी भी जगह में अपने ऑब्जेक्ट को फिट करने के लिए रख सकते हैं। पिक्सल ग्रिड दिखलाई देता है जब आप पिक्सल वाले फॉर्मेट में होते हैं। इसके बाद दिया गया है आपका रूलर। तो रूलर बाय डिफॉल्ट यहाँ पर दिखलाई दे रहा है, जिससे हमारी ऑब्जेक्ट की विड्थ कितनी है वो आप देख पा रहे हैं, हाइट कितनी है वो आप यहाँ से रूलर से देख पा रहे हैं। तो यदि आप रूलर रखना चाहते हैं तो उस ऑप्शन को व्यू मेन्यू में चेक्ड रहने दीजिए, और यदि आप इसे हटाना चाहते हैं तो इसे आप अनचेक्ड कर सकते हैं। तो देखिए ये यहाँ से हाइड हो गया। तो ज़्यादातर ये क्या रहता है, चेक्ड रहता है, इसे देखा जाता है क्योंकि इसी के आधार पर किसी भी ऑब्जेक्ट को या पेज की हाइट विड्थ को भी सेट करके देखा जा सकता है। इसके बाद है गाइडलाइन। गाइडलाइन यदि चेक्ड है तो हम यहाँ पर जो भी गाइडलाइन को लगाएंगे, देखिए इस तरीके से ये गाइडलाइन आ गई। गाइडलाइन का फ़ायदा क्या होता है, ये गाइडलाइन आ गई। गाइडलाइन का फ़ायदा ये होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट को आप बनाते समय इस तरीके से गाइडलाइन में प्रॉपर फिट कर सकते हैं। नहीं तो आपने मान लीजिए दो तीन ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं और उन ऑब्जेक्ट को आपको समझ में नहीं आएगा कि किस तरीके से उसको बिल्कुल एग्जैक्ट बराबर करें, तो उसके लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, गाइडलाइन का। देखिए लेफ्ट में गाइडलाइन होने के कारण हम इसको बिल्कुल प्रॉपर एक जो है एक तरह से सीध में रख पाए। तो किसके ऑप्शन के द्वारा होता है ये गाइडलाइन। तो यही गाइडलाइन जो आपने इस्तेमाल की हुई है, इसको कैसे लेकर के आते हैं, रूलर से एक लाइन को खींचते हैं और ये गाइडलाइन आ गई। रूलर से एक लाइन को खींचते हैं और ये गाइडलाइन आ गई। ये वर्टिकल गाइडलाइन है, ये हॉरिजॉन्टल गाइडलाइन है। तो गाइडलाइन से रिलेटेड भी प्रश्न एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि गाइडलाइन क्या है, गाइडलाइन का कैसे उपयोग किया जाता है, गाइडलाइन का करल, कलर कैसे चेंज किया जाता है, गाइडलाइन का डिफॉल्ट कलर कैसे चेंज किया जाता है, गाइडलाइन को डिलीट कैसे किया जाता है, गाइडलाइन को शो और हाइड कैसे किया जाता है। तो गाइडलाइन को शो और हाइड करने के लिए इस पर अनचेक कर दीजिए, ये हाइड हो गया। फिर से चेक कर देंगे फिर ये आ जाएगा। कलर वगैरह यहाँ से हम आगे, आगे जा करके सेट करेंगे। अलाइनमेंट गाइड, अलाइनमेंट गाइड्स ये भी सिलेक्टेड होती हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो ये एक्चुअल में अलाइनमेंट में क्या फ़ायदा होता है, अलाइनमेंट में ये फ़ायदा होता है, ये देखिए, ठीक है, ये प्रॉपर अपनी जगह में जाकर के ये ऑटोमेटिक उससे क्या होता है, एक मैग्नेट की तरह चिपक जाता है। यदि आप यहाँ पर चेक्ड करके रखते हैं कौन सा ऑप्शन, अलाइनमेंट गाइड्स, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को हम गाइड के अनुसार यदि अलाइनमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम कौन सा ऑप्शन चुनते हैं? अलाइनमेंट गाइड्स ऑप्शन चुनते हैं। ठीक है, इसको आप देखिए मूव करेंगे तो ये कहीं पर भी दिखलाई देगा, है ना। ये आप लेकर के जाएंगे, ये देखिए अलाइनमेंट गाइड में, ऑटोमेट अलाइनमेंट गाइड में ये आपको खुद ही जो है, ये देखिए बीच में लाइन बनती जाती ना, ये ये देखिए ये ये इस तरीके से इससे बिल्कुल मैग्नेट की तरह चिपक गया। तो ये गाइड्स के अनुसार यदि आप अलाइनमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए। अगला ऑप्शन है डायनेमिक गाइड्स। यदि आपने डायनेमिक गाइड्स को चेक कर दिया, किस ऑप्शन को चेक कर दिया? डायनेमिक गाइड्स को। अब ये डायनेमिक गाइड क्या करेगा, खुद ही आपको अलग-अलग समय पर ये गाइड करेगा कि आपको किसी ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है। डायनेमिक गाइड वो दिखलाएगा, ठीक है, डायनेमिक वो गाइड को जो है बना देगा। ये देखिए डायनेमिक गाइड को वो बना देगा कि कैसे आप किसी ऑब्जेक्ट को सेट करना चाहते हैं, कहाँ पर कि वो प्रॉपर अलाइन होगा। ये देखिए अब इन दोनों ऑब्जेक्ट को हमको एक सीध में करना था, ब्लैक वाले, और इसको यदि हम सेंटर में कर रहे थे तो एक बीच में लाइन बन गई ना, तो यही डायनेमिक गाइड ऑप्शन को चेक करने पर आ जाती है। स्नैप टू, स्नैप टू का ही मतलब होता है जब ये ऑप्शन चेक्ड होता है तब आप इसका इस्तेमाल कर पाते हैं। आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट चेक्ड दिया गया। स्नैप का मतलब ही होता है कि ये किसी भी ऑब्जेक्ट से इस तरीके से स्नैप हो जाना, ठीक है, स्नैप हो जाना मतलब मैग्नेट की तरह चिपक जाना। ये देखिए ये ये स्नैप टू ऑब्जेक्ट, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर स्नैप ऑप्शन को ऑन करके रखा है। अब मान लीजिए हम यहाँ पर सर्किल ले लेते हैं, ये हमने सर्किल ले लिया, इस पर कलर दे दिया और इस तरीके से हम इसको, ये देखिए स्नैप हो जाता है। ये इस लाइन से जाकर के क्या हो जाता है, ये स्नैप हो जाता है। और डायनेमिक गाइड के कारण देखिए इसमें बीच में लाइन आ रही है, सेंटर में लाइन आ रही है, तो क्यों? ये डायनेमिक गाइड ओपन है, डायनेमिक गाइड ऑप्शन चेक्ड है कि ये डायनेमिक अपने आप गाइड लाइन बनती रहे और वो सेट होता रहे। तो आपको किस गाइड के अनुसार स्नैप करना है, आपको डॉक्यूमेंट ग्रिड के अनुसार अपने ऑब्जेक्ट को स्नैप करना है। जैसा कि इसमें बाय डिफॉल्ट सभी चेक्ड होता है, बाय डिफॉल्ट सभी चेक्ड होता है। देखिए ये ऑब्जेक्ट वाला ऑप्शन चेक्ड था ना, इसमें इसमें कौन सा ऑप्शन चेक्ड था, ऑब्जेक्ट। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि यदि ये इस ऑब्जेक्ट से हम पास लेकर के जाएंगे तो ये देखिए ऑटोमेटिक मैग्नेट की तरह वो क्या होगा, उसको अट्रैक्ट कर लेगा, वो चिपक जाएगा। ये क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर ये स्नैप टू ऑप्शन यहाँ पर चेक्ड है। अब ये जो स्नैप ऑप्शन है इसे आप ऑफ कर देंगे, ठीक है, इसे आप ऑफ भी कर सकते हैं। ये देखिए ये अब ये इस तरीके से मैग्नेट की तरह ये नहीं चिपक रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपने स्नैप को ऑफ कर दिया। इसको ऑन कर देंगे तो फिर ये इस तरीके से चिपकने लगेगा।
तो व्यू मेन्यू में दिए गए इन सभी ऑप्शन का इस्तेमाल ग्राफिक डिजाइनिंग में किया जाता है। अब हम आपको एक बहुत अच्छी जानकारी देंगे, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, और वो ये है कि कोरल ड्रा से संबंधित सभी ऑप्शंस को हमने यहाँ पर डिटेल में, जो भी कोर्स है आपका, आप PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर में है, DCA सेकेंड सेमेस्टर में है, DCA फर्स्ट सेमेस्टर या आप PGDCA सेकेंड सेमेस्टर में, सभी के कोर्स को वीडियोस और नोट्स और मॉडल क्वेश्चन पेपर को हमने अपने इस ऐप के अंतर्गत रखा हुआ है। इस ऐप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप माय कंप्यूटर कोर्स ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, माय कंप्यूटर कोर्स ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, या तो आपको आसान हो जाए उसके लिए हमने एक लैंडिंग पेज बनाया हुआ है, वो लैंडिंग पेज भी आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पर जाकर के आप क्या कर पाएंगे, आपका जो भी कोर्स है, आपका जो भी कोर्स है उस कोर्स को आप ज्वाइन कर पाएंगे। यहाँ से जाकर के yes I want to join में आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप ज्वाइन कर पाएंगे। कौन सा भी, कोई सा भी आपका सब्जेक्ट है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद yes I want to join में क्लिक कीजिए, आप बड़ी आसानी से ज्वाइन इसे कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको हमने आज की क्लास में देखा कि किस तरीके से कोरल ड्रा के अंतर्गत दिए गए व्यू मेन्यू के अंतर्गत दिए गए ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। प्रतिदिन हम अपने यूट्यूब चैनल में DCA, PGDCA से रिलेटेड और इसी प्रकार से कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को सिखाने की प्रतिदिन लाइव क्लास 12 बजे से स्टार्ट करते हैं। तो प्रतिदिन आप हमारे यूट्यूब चैनल में 12 बजे एक बार ज़रूर विजिट कीजिए, जहां पर आपको कुछ ना कुछ नया सीखने मिलेगा। तो कल की क्लास में मिलते हैं, जिसमें हम नेक्स्ट मेन्यू को कवर करेंगे और इसी प्रकार से इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।